तो वहीं बहादुरगढ़ विधानसभा से इनेलो बसपा की संयुक्त उम्मीदवार sheela nafe singh rathi का प्रचार अभियान लगातार जारी है। सब्जी मंडी में बहादुरगढ़ की जनसभा और उसके बाद रोड शो में उमड़ी भीड़ से sheela rathi का हौसला भी काफी मजबूत दिखाई दिया। तो वहीं राठी ने बयान देते हुए कहा कि इनेलो सरकार बनने पर युवाओं को खेल और रोजगार से जोड़ने का काम किया था। उन्होंने कहा कि इनेलो सरकार आने पर जहां बुजुर्गों को सात हजार पांच सौ रुपए, वहीं बेरोजगार युवाओं को इक्कीस हजार रुपए बेरोजगारी भत्ता देने का काम करेंगे।
जो घोषणा पत्र हमारा है उसमें युवाओं के लिए जो घोषणा पत्र में हमने दिया है इक्कीस हजार रुपए का बेरोजगारी भत्ता, और जी पेंशन जो हमारी बुजुर्गों के लिए है वो पिछहत्तर सौ रुपये। जिस घर में अगर दो बुजुर्ग हैं तो वहाँ पंद्रह हजार रुपये की जहाँ इनकम होगी, उनमें अपने किसी भी पुत्रवधु हो या उनका बेटा हो, उनकी तरफ हाथ फैलाने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये हमारे ताऊ देवीलाल का एक संकल्प था और उसको आज तक वो परिवार आगे लेके बढ़ रहा है।